The Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services IPBES की एक ताज़ा रिपोर्ट में कहा गया है कि हमारी पारिस्थितिकी तंत्र की सेहत, हमारी अर्थव्यवस्था, आजीविका, खाद्य सुरक्षा और जीवन गुणवत्ता में बहुत तेजी से क्षरण हो रहा है। यह भी कहा जा रहा है कि इससे पहले गिरावट की यह रफ्तार कभी नहीं देखी गई। करीब दस लाख जानवरों और पेड़ पौधों की नस्लों पर विलुप्ति का खतरा मंडरा रहा है। वहीं इसमें से कई हजार नस्लें तो ऐसी हैं जो जल्द ही खत्म हो सकती हैं। ऐसा क्षरण मानव इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ। हमारी दुनिया में मौजूद जैव विविधताओं की इस धीमी मौत में ग्लोबल वार्मिंग की बहुत बड़ी भूमिका है। जलवायु आपातकाल की घोषणा को लेकर आवाज उठाने वाले कार्यकर्ता सरकारों के साथ स्थानीय स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर पर काम कर रहे हैं। खासतौर से ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को पूरी तरह से खत्म किए जाने की बात हो रही है। तपती धरती के लिए ये गैस बहुत हद तक जिम्मेदार है। स्वीडन की एक स्कूली छात्रा ग्रेटा थनबर्ग ने जलवायु परिवर्तन के लिए तत्काल कार्रवाई की मांग की है। पिछले ही साल यूरोप में कई हजार छात्रों ने स्कूलों से निकलकर महीने भर जलवायु परिवर्तन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। स्कॉटलैंड ने जलवायु आपातकाल घोषित करने के साथ ही ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को 2045 तक पूरी तरह से खत्म करने का लक्ष्य तय किया है। न्यूजीलैंड की संसद भी जल्द ही इस दिशा में कदम बढ़ा सकती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि भारत इस दिशा में क्या कर रहा है। पर्यावरण के लिए काम करने वाले गैर सरकारी संस्थान और विचारवान लोग विकसित और विकासशील देशों की राजनीति और आरोप प्रत्यारोप में उलझे हुए हैं। हमारे राजनेता इस मुद्दे पर थोड़ी सी समझ रखते हैं, लेकिन इनकी गंभीरता को इस तथ्य से आंका जा सकता है कि पूरे लोकसभा चुनाव प्रचार अभियान के दौरान एक भी शीर्ष नेता के जरिए एक बार भी जलवायु परिवर्तन शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया। वहीं नौकरशाही यथास्थिति से आगे बढ़ना ही नहीं जानती। दरअसल जलवायु आपातकाल की पहचान अभी बेहद छोटी है। मानवता के लिए जिस प्रलय को लेकर वैज्ञानिक बातचीत कर रहे हैं, उसे जलवायु परिवर्तन शब्द ठीक से समझाता या परिभाषित नहीं करता है। यह शब्द हमारे वजूद की बुनियाद यानी हमारे पर्यावरण को आसन्न खतरे का आभास कराने में विफल है। जलवायु परिवर्तन शब्द की ध्वनि संभावित खतरे के प्रति आगाह करने के बजाय निष्क्रिय और कोमल है। लेकिन जलवायु आपातकाल, जलवायु संकट या हमारी अनवरत लापरवाहियों से हुई कोई दुर्घटना से उपजी बाधा के कारण होने वाली रुकावट यानी ब्रेकडाउन जैसा कुछ है जो घटित हो रहा है। और अगर हम बात करें तो देश के अलग अलग भागों में बीते एक महीने के दौरान हुई अतिशय मौसम यानी एक्सट्रीम क्लाइमेट सिचुएशन वाली स्थितियाँ हमें याद करनी चाहिए। अभी मई की शुरुआत में ही चक्रवात फोनी पूर्वी तट से टकराया है, क्योंकि भारतीय मौसम विभाग ने गलती से एक बेहतर अनुमान लगा लिया। इसके चलते हम हजारों जिंदगियों को वक्त से बचा पाए। लेकिन चक्रवात फोनी के कारण उड़ीसा में होने वाला आर्थिक नुकसान पचास हजार करोड़ रुपए को पार कर गया है। महाराष्ट्र में बहत्तर फीसदी और कर्नाटक के अस्सी फीसदी जिले सूखे की मार व फसलों का नुकसान झेल रहे हैं। देश के अलग अलग भाग लू की चपेट में हैं। इनमें उत्तर प्रदेश, केरल, तेलंगाना, महाराष्ट्र और बिहार जैसे राज्य शामिल हैं। पश्चिमी विक्षोभ के कारण धूल और आंधी ने पश्चिम, मध्य और उत्तर भारत को अस्थिर कर रखा है। इसमें फोनी से होने वाले जानी नुकसान के बराबर अब तक तकरीबन चौसठ लोगों की जान चली गई है। वैश्विक तापमान में वृद्धि के साथ ही यह सब कुछ और विभत्स होने जा रहा है। हम कुछ ही वर्षों में डेढ़ डिग्री सेल्सियस तापमान वृद्धि के करीब पहुँच गए हैं और the Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services IPBES की, की इसी रिपोर्ट में जलवायु प्रलय से बचने के लिए आने वाले 12 सालों में तापमान बढ़ोतरी को महज डेढ़ डिग्री सेल्सियस से नीचे रखने की बात कही गई है। अब तक प्रकाशित कई अन्य वैज्ञानिक रिपोर्ट भी इस बात का इशारा करती हैं कि हम एक भीषण संकट की ओर बढ़ रहे हैं। यह स्थिति पूरी दुनिया के समक्ष ग्लोबल वार्मिंग और ग्लोबल हीटिंग से कहीं आगे क्लाइमेट कैटेस्ट्रॉफी यानी जलवायु प्रलय की होगी। भारत की नई सरकार को जलवायु प्रलय के आसन्न खतरे से निपटने के लिए जलवायु आपातकाल की घोषणा कर इस दिशा में कुछ कठोर कदम उठाने होंगे। यह हमारे हित में होगा कि हम ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी सहित दूसरे कारकों पर भी ध्यान दें।